हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, अभी हम बात करते हैं Dsssb में जो IR लगा है, Stay लगा है, जिसे हम शॉर्ट टर्म Stay बोल सकते हैं, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। इसके बाद जो और रिजल्ट्स हैं, जो फाइनल ज्वाइनिंग होने वाली है और वैकेंसीज की, तो उनके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो साथियों, इससे पहले कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था कि पहला गुप्त शासक कौन था, तो कौन था? श्रीगुप्त था। करेक्ट आंसर किनके आए हैं सबसे पहले, हालांकि आंसर और भी आए हैं, तो रुखसाना खान, अनिल कुमार, अशोक कौशिक, अनिष्का सिंह, विभोर गुप्ता, तो इनके सबसे पहले करेक्ट आंसर आए, सभी का धन्यवाद। इसके बाद जो आज का क्वेश्चन है, आज का क्वेश्चन है पंजाबी को किस लिपि में लिखा जाता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, पंजाबी भाषा को किस लिपि में लिखा जाता है। तो साथियों, अभी हम बात करते हैं, जैसा कि कल नाइट में, मतलब आज ही मैंने वीडियो डाली थी 2 बजे रात को, तो वो वीडियो क्यों डाली मैंने आपको बताया था। तो साथियों, कल मेरे पास कुछ कॉल भी आए थे, मैसेज भी आए थे कि आपके पास proof क्या है, इस चीज़ का proof क्या है। हालांकि उसके बाद अभी कमेंट भी आए थे, कमेंट ये आया कि ये चीज़ें सभी के पास हैं। सबसे पहले हम एक बंदे से सभी को जज नहीं कर सकते। देखो, मैं आपको ये बताऊं, एक बंदे से सभी को जज नहीं कर सकते। अगर हमारे पास कोई चीज़ है, इसका मतलब ये नहीं कि सभी के पास है, और ये गलत बात है। तो वो चीज़ मैंने दिखाई, वो proof दिखाया। सबसे पहले अगर वो चीज़ सभी के पास है तो आप लोग बोलते क्यों हो कि proof दिखाइए। साथियों, ये नहीं कि अपने आप को ही हम ऊंचा रखें, ये गलत है। हर किसी की अपनी एक रिस्पेक्ट होती है। और आप देखिए, मैं मतलब किसी के बारे में कोई गलत नहीं बोल रहा, लेकिन फिर भी कोई टारगेट बनाए, ये चीज़ें गलत हैं कि सिर्फ अपने आप को ही ऊंचा करके दिखाएं, ये गलत है। तो मैंने proof दिखा दिया कि IR लगा हुआ है, 17/5/2019 तक IR उसमें सीधे तौर पे लिखा हुआ है, केस नंबर वगैरह सारी चीजें मेंशन मैंने कर दी है। अगर किसी को फिर भी डाउट रहता है ना, तो आप चेक कर लीजिए एक बार, उसमें साफ तौर पे आ जाएगा IR है या नहीं है। और जो आपको गुमराह कर रहे हैं ना, देखो मैं ऐसे नहीं क्लियर बोल रहा हूं, अगर आपको कोई गुमराह कर रहा है कि ऐसा है वैसा है, ये सारी चीजें गलत है। और अभी तो रुको, और अपडेट दूंगा आपको मैं।
और ऐसा नहीं दोनों के बारे में दूंगा, सिलेक्टेड अनसिलेक्टेड जो भी है दोनों के बारे में अपडेट दूंगा आज या कल में ही। और वो क्या है, उनकी एक प्राइवेट बातें चल रही हैं, उनकी ही मैं अपडेट दूंगा आपको। तो वो लोग क्या सोचते हैं कि इनको कुछ पता नहीं है। साथियों, जहां पे आप सोचना शुरू करते हैं ना, वहां पे खत्म हो जाती है सोच। ऐसा नहीं है, बहुत सारी चीजें जो पता होते हुए मैं नहीं डालता, लेकिन आप लोग अगर गलत बोलते हैं ना तो बहुत दुख होता है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें जो अभी हैं वो मैं बताऊंगा जरूर। तो इसके बाद अभी हम बात करते हैं और जो वैकेंसीज हैं, क्योंकि कल एक कमेंट आया था मेरे पास तो मुझे भी दुख हुआ क्योंकि उनके बारे में अपडेट मिल नहीं पा रही है। तो साथियों, जो अभी और वैकेंसीज हैं उनके बारे में मैं अगर आपको बताऊं तो सभी का काम ना प्रोसेसिंग में चल रहा है। काफी ऐसी वैकेंसीज है जिनका मेडिकल तक होने वाला है, हो, हो चुका है, सॉरी, काफी वैकेंसीज का मेडिकल हो चुका है, काफी का होने वाला है। ई डोजियार तो लगभग सभी के कंप्लीट हो चुके हैं, आपको पता होगा। अब क्या है कि जो धीरे-धीरे प्रोसेसिंग चल रही है, अब ऐसे में आप धरना प्रदर्शन भी नहीं कर सकते क्योंकि कोड, कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ है, मतलब आचार संहिता लगी हुई है। इस वजह से आप कोई भी ऐसा कदम नहीं उठा सकते क्योंकि इन चीजों की आपको परमिशन नहीं मिलेगी। इवन रूल के अकॉर्डिंग क्या है कि जो मिनिस्टर्स हैं उनका भी एक लिमिटेड टाइम होता है, उसी टाइम आप मिल सकते हैं। और मुझे लगता है कि ऐसे टाइम में देखो मिनिस्टर अपने वोट बैंक के चक्कर में आपसे मिलेंगे भी नहीं जल्दी से। तो ऐसे में आप जैसे अशोक अग्रवाल सर हो गए, उनसे आप मीटिंग कर सकते हैं। तो ऐसे जो लोग हैं, अच्छे लोग हैं, उनसे आप बात कर सकते हैं। तो लगभग ये है कि वैकेंसीज में जो काम चल रहा है धीरे धीरे सभी में चल रहा है। और अगर कोई क्वेश्चन रहता है आपका, जैसे ई डोजियार का कोई क्वेश्चन रह रहा है कि ई डोजियार किसी के कंप्लीट नहीं हुए हैं या मतलब ऑप्शन नहीं आया है या मतलब फिल नहीं किए गए हैं, तो आप जरूर बताएं। हालांकि प्रोसेसिंग लगभग कंप्लीट हो चुकी है और जैसे स्पेशल वालों का है, स्पेशल वालों को भी जल्दी ही ज्वाइनिंग मिलने वाली है। और Mcd prt का अगर हम बात करें, ज्वाइनिंग जल्द से जल्द होने वाली है और उम्मीद यही है कि आने वाली जो नेक्स्ट हियरिंग होगी उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिले और जो भी होगा सिलेक्टेड अनसिलेक्टेड सभी के साथ अच्छा हो और जो सिलेक्टेड साथी हैं उनके साथ भी बहुत अच्छा होगा। आप बिल्कुल टेंशन ना लें क्योंकि देखो डरता कौन है, जो गलत होता है। तो जो साथी बिल्कुल गलत नहीं है वो नहीं डरेंगे। हाँ, अगर कोई गलत है तो वो बिल-, बिल्कुल डरेगा और गलत को कोर्ट भी देखेगा, आप लोग भी देखेंगे, वो सारी चीजें होंगी। लेकिन जो सही साथी हैं उनका जरूर सिलेक्शन होके रहेगा, चाहे वो सिलेक्टेड है चाहे वो नॉन सिलेक्टेड है। मैं उन सभी साथियों के साथ हूं। तो साथियों ये अभी अपडेट है आप लोगों के लिए और जो वैकेंसीज हैं उनमें भी धीरे-धीरे प्रोसेसिंग चल रही है, तो आप टेंशन बिल्कुल ना लें, सारी चीजें बहुत स्मूथली होती रहेंगी। और ये कि देखो थोड़ा टाइम लगेगा बिल्कुल, ज्वाइनिंग होने में और टाइम लग सकता है बिल्कुल। तो साथियों good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।